अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। My name is Urwah Azeem, I am PPSC lecturer chemistry topper 2022। PPSC से रिलेटेड मैंने आप लोगों से Lecturer chemistry के जो प्रीवियस इंटरव्यूज़ हैं उनमें पूछे जाने वाले क्वेश्चन शेयर करने का कहा था, तो ये उस सिलसिले की पहली वीडियो है जिसमें हम 20 क्वेश्चंस और उनके आंसर्स जो हैं वो डिटेल में देखेंगे। क्वेश्चंस की तरफ जाने से पहले कुछ लोगों ने जो क्वेश्चंस किए हैं पिछली वीडियोस पे उनका उन पे ज़रा मज़ीद इन चीज़ों को एलेबोरेट कर देते हैं। जो डेमो है, डेमो के बारे में पूछा कि वो किस हद तक होना चाहिए या किस तरह का होना चाहिए। डेमो सिंपली जैसे आप कोई भी टॉपिक जो है आप अगर कहीं टीचिंग करते हैं या आप जब सेमेस्टर सिस्टम में प्रेजेंटेशंस देते थे तो तब जब अब अपने टॉपिक को प्रेजेंट करते थे तो सिंपल ये इस तरह की ही चीज़ है कि आपने उनको टीच करना है और टीच करते हुए दो तीन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है जो मैंने पहले भी बताई थी कि आपने बोर्ड का यूज़ बड़ा अच्छा करना है और अपने टॉपिक को पहले उस टॉपिक का जो नेम है उसको एक्सप्लेन करें, उसके जो भी बनता है, जो भी उसका एक्सप्लेनेशन होगी वर्ड की, देन आप उसकी डेफिनेशन है उसके बारे में लिखें और प्रॉपर एक जैसे कोई भी एक अच्छा टीचर आपको टीच करता था उस वे में डेमो को लेके चलें। और डेमो इतना ज़्यादा वो लेंथी नहीं लेते, सिर्फ उन्होंने थोड़ा सा मेथड देखना होता है कि आपका आ, कैसा है। कुछ लोग आ, कुछ होते हैं इंटरव्यूवर्स जो कि आपसे फिर उस टॉपिक में से मज़ीद क्वेश्चंस करते हैं, तो उन क्वेश्चंस के लिए भी आप रेडी रहें और जो भी वो कहेंगे आप उस तरह से उनको मीन के आंसर करें जिस भी तरह का क्वेश्चन होगा। देन सेकंड नंबर पर ड्रेसिंग के बारे में पूछा तो ड्रेसिंग जो है जो एक फ़ीमेल थी उन्होंने पूछा आप अगर अबाया भी पहनती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप वेल करते हैं तो इसमें कोई भी ऐसी शर्मिंदगी वाली बात नहीं है, आप अबाया भी पहन सकती हैं, लेकिन प्रेफरेबली आप ड्रेसिंग में जाएं और कोई भी आप स्ट्रॉलर यूज़ करते हुए अपना वेल कर लें, ये ज़्यादा एक डिसेंट लुक होती है। बाकी आप जैसे कंफर्टेबल हों वैसे आप जा सकती हैं, वहाँ पे कोई इशू नहीं होगा। देन स्केड्यूल की कुछ लोगों को समझ नहीं आई। interview preparation के लिए जो स्केड्यूल मैंने सजेस्ट किया था वो यही था कि आप एक दिन में अगर छः घंटे भी देते हैं तो छः घंटे में से डेढ़ डेढ़ घंटा आप चार चीज़ों में डिवाइड कर दें। डेढ़ घंटे में आप एफएससी का पोर्शन डिवाइड कर लें कि आपने एक महीने में एफएससी अगर कवर करनी है तो उसका एक दिन में कितना पोर्शन आता है, एक चैप्टर आता है या डेढ़ चैप्टर आता है या कितना चैप्टर आता है, उसको आपने अच्छे से उसको प्रिपेयर करना है। मीन कि उसमें जितनी भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जितनी भी डेफिनेशन हैं वो देखनी है, एक्सरसाइजेस को अच्छे से देखना है। और देन आप सेकंड पोर्शन में बीएस और उन्हीं टॉपिक्स को जो एफएससी के या उस उसके अलावा जो आपने टेस्ट के लिए प्रिपेयर किए हैं बीएस लेवल के, आप सेकंड पोर्शन में उन चीज़ों को रिवाइज़ करें।
क्योंकि किसी भी चीज़ को मेमोराइज़ करने के लिए आपकी रिवीजन बहुत ज़रूरी है। वो चीज़ें आप दोबारा से रिवाइज़ करें। थर्ड पोर्शन में आप उन इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को रख सकते हैं जो कि मैंने आपके साथ पहले प्रीवियस जो इंटरव्यू की वीडियो है उसमें डिस्कस की है। प्रैक्टिकल पोर्शंस हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी है, इसके अलावा आप एक उसमें स्टीरियो chemistry का टॉपिक भी ऐड कर सकते हैं। देन फोर्थ पोर्शन पे आप इस तरह कोई भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपना इंट्रोडक्शन की प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई किसी भी टॉपिक पे आप डेमो की प्रैक्टिस कर सकते हैं और थोड़ा सा अपने आप को अपने चूँकि वहाँ पे जाके बोलना है, अभी एम सी क्यूज़ का तो एग्ज़ाम नहीं है, तो आप कोशिश करें कि आप थोड़ी सी मिरर के सामने खड़े होके और क्वेश्चंस के आंसर देने की प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की तरफ आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है differentiate between volumetric and gravimetric analysis. Volumetric analysis जो है ये भी क्वांटिटेटिव एनालिसिस एनालिसिस है और ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस भी क्वांटिटेटिव ही है। वॉल्यूमेट्रिक में हम वॉल्यूम्स को यूज़ करते हुए किसी भी अननोन कंपाउंड की अमाउंट को फाइंड करते हैं, जबकि ग्रेविमेट्रिक में हम आ, उसका जो है उसको एक वेएबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं जो अननोन कंपाउंड है, और देन हम उसका वेट फाइंड करते हुए और उसको उससे अमाउंट ऑफ अननोन सब्सटेंस जो है वो कैलकुलेट कर लेते हैं। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में हम टाइट्रेशन को यूज़ करते हैं और टाइट्रेशन में इंडिकेटर्स यूज़ होते हैं, जबकि ग्रेविमेट्रिक में हम हमारा जो है अननोन सब्सटेंस उसको हम प्रेसिपिटेट करते हैं, तो प्रेसिपिटेट जो होता है उसको फ़िल्टर करके और वॉशिंग का जो प्रोसेस है ये इसमें इसमें इन्वॉल्व होता है। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में एंड पॉइंट कलर चेंज आता है, वो इंडिकेटर जो है वो कलर चेंज करके हमें बताता है कि यहाँ पे एंड पॉइंट आ गया, जबकि ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस में एंड पॉइंट तब होता है जब प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाते हैं। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में यूनिट्स जो यूज़ होते हैं वो सारे वॉल्यूम के यूनिट्स हैं, लीटर हो गया, एमएल हो गया, मीटर क्यूब है, डीएम क्यूब वगैरह, डीएम क्यूब लीटर को ही कहते हैं। और ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस में हम वेट के जो हैं वो यूनिट्स वो यूज़ करेंगे, gram, milligram, kilogram etcetera. Then volumetric analysis की टाइप्स में एसिड बेस्ड टाइट्रेशन आ जाती हैं, रिडोक्स टाइट्रेशन है, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन है। ग्रेविमेट्रिक की जो टाइप्स हैं उसमें वोलेटिलाइजेशन है और ग्रेविमेट्री है। देन इसके एग्जांपल देख लेते हैं। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस पेट्रोलियम और फूड इंडस्ट्री में वाइडली यूज़ होती है टेक्निक। इसके अलावा लेबॉर्ट्री में भी हम इसको मोस्टली यूज़ करते हैं और फूड इंडस्ट्री वगैरह में हम free fatty acid content of an oil find करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। अगर एसिटिक एसिड को हमने फाइंड करना है, जब फूड इंडस्ट्री में फाइंड करता है कि किया जाता है कि इसमें कौन सा कंटेंट कितनी परसेंटेज में और कितना है। जैसे एसिटिक एसिड को फाइंड करना हो कि विनीगर में कितना है, मेयोनीज़ में कितना है और केचप में कितना है, तो हम टाइट्रेशंस ही यूज़ करते हैं।
Then वॉल्यूम ग्रेविमेट्री की जो एग्जांपल्स हैं उसमें हमारे पास आ जाता है कि हमने ड्रिंकिंग वाटर में मिनरल कंटेंट फाइंड करना है, जैसे फ्लोराइड कंटेंट कितना है, मरकरी का कितना है, कैल्शियम का कितना है। इसके अलावा एक सिंपल सी एग्जांपल एग्जांपल है कि जहाँ पर भी वेट किया जाता है किसी भी चीज़ का, वो एक्चुअल में ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस में ही आएगा। जैसे डॉक्टर्स हैं वो पेशेंट्स का वेट करते हैं, तो ये भी एक ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस की ही एग्जांपल है डेली लाइफ में से। देन सेकेंड नंबर पे क्वेश्चन आता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो आईआर को एब्जॉर्ब करता है कि नहीं करता। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आईआर एब्जॉर्ब करता है। IR stands for infrared radiation और इनकी रेंज जो है वो पॉइंट सेवन से ten raise to power three micrometer तक होती है। कार्बन डाइऑक्साइड चूँकि इस इसमें फोर वाइब्रेशनल मोड्स होते हैं, एक सिमेट्रिक स्ट्रेच है जिसमें कि दोनों जो ऑक्सीजन्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में स्ट्रेच होती हैं, और दूसरा एसिमेट्रिक है जिसमें एक अगर तो अवे जा रही है तो दूसरी ऑक्सीजन कार्बन के करीब आ रही होगी। थर्ड नंबर पे दो तरह की हमारे पास बेंडिंग होती हैं और ये दोनों जो बेंडिंग वाइब्रेशंस होती हैं ये डिजनरेट होती हैं, इनकी एनर्जी सेम होती है और ये एब्जॉर्ब करती हैं आईआर को। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आईआर को एब्जॉर्ब करती है टू टू फिफ्टीन माइक्रोमीटर के दरमियान। कार्बन डाइऑक्साइड आईआर को एब्जॉर्ब करती है, इसीलिए इसको ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है। ग्रीन हाउस गैस आजकल वैसे भी ग्लोबल वार्मिंग जो है उसका और क्लाइमेट चेंज जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन इश्यूज़ हैं, ग्लोबल इश्यूज़ हैं हमारे यहाँ पे। तो इसके बारे में क्वेश्चन जो है उसको उसका आंसर हमें पता होना चाहिए कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो एक ग्रीन हाउस गैस है। और ग्रीन हाउस गैस क्या करती है कि वो जो भी रेडिएशन सन से आती हैं अर्थ की सरफेस से टकरा के, अर्थ की सरफेस से जब टकराती हैं तो वो ज़रा हाई लॉन्गर वेवलेंथ में कन्वर्ट हो जाती हैं और वो लॉन्गर वेवलेंथ में आईआर में एक्चुअल में कन्वर्ट हो गई होती हैं। तो एटमॉस्फेयर में जहाँ हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड होती है या इसके अलावा कुछ और भी ग्रीन हाउस गैसेज हैं तो वो इन रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। देन एब्जॉर्ब करने के बाद वो इस इनको री एमिट करेंगी और जब री एमिट करेंगी तो वो हर डायरेक्शन में करेंगी, मीन वो स्पेस की तरफ भी होगा, अर्थ की तरफ भी होगा और बाकी डायरेक्शंस में भी होगा। तो हाफ जो है वो तो स्पेस में चले जाएंगी और हाफ दोबारा से अर्थ में आ जाएंगी। तो इसको हम एक किस्म से कहते हैं कि ये ट्रैप हो गई हैं, जो आईआर रेडिएशंस या जो हीट एनर्जी है सन की वो ट्रैप हो गई है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर हाई होने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग जो है उसका फिनोमेना होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which are green house gases, is water a green house gas? Which green house gases वो वाली गैसेस होती हैं जो कि लॉन्ग वेवलेंथ की जो रेडिएशन है उनको एब्जॉर्ब कर लेती हैं और जिसकी वजह से वो एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर है उसको हाई करने की का कॉज बनती हैं। हमारे पास जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनमें कार्बन डाइऑक्साइड है जिसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, और मीथेन है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं, इसके अलावा वाटर है। तो वाटर भी एक ग्रीन हाउस गैस है क्योंकि ये लॉन्ग वेवलेंथ की जो रेडिएशंस हैं उनको एब्जॉर्ब करती हैं और इनको रेडिएट बैक करती हैं, जिसकी वजह से कंट्रीब्यूशन देती हैं ग्लोबल वार्मिंग में। लेकिन जो वाटर है, वाटर चूँकि इसकी कंसंट्रेशन एटमॉस्फेयर में वेरिएबल होती है, एक पूरा वाटर साइकिल चल रहा होता है जिसके नतीजे में वाटर वेपर्स जो हैं वो कंडेंस हो, भी हो रहे होते हैं, कंडेंस होके वो रेन की फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में वो नीचे आ रहे होते हैं। और वाटर वेपर्स की जो कंसंट्रेशन है वो लो होती है वैसे बाकी गैसेस की के मुकाबले में। तो इसकी लो कंसंट्रेशन होने की वजह से ये इतना बड़ा मेजरली कंट्रीब्यूट नहीं कर रही ग्लोबल वार्मिंग में। इवन अगर हम वाटर का देखें तो वाटर आईआर रेडिएशंस को ज़्यादा एब्जॉर्ब करने की सलाहियत रखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज़्यादा, लेकिन ये एटमॉस्फेयर में कम कंसंट्रेशन में है, इस वजह से ये इतना ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग कॉज नहीं करते जितना कि बाकी गैसेस करती हैं। और जो ये भी कहा जाता है कि जो वाटर वेपर्स हैं उनकी अमाउंट एटमॉस्फेयर में ज़्यादा होना वो असल में ग्लोबल वार्मिंग के नतीजे में है। जब ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग होगी, वार्मिंग के नतीजे में वाटर की जो एवेपोरेशन है डिफरेंट वाटर बॉडीज से वो ज़्यादा हो जाएगी और जिसकी वजह से वाटर जो है एवेपोरेट होके वाटर वेपर्स की अमाउंट जो है वो ज़्यादा कर देगा एटमॉस्फेयर में। तो ये एक किस्म से इसका कॉन्सिक्वेंस भी है वार्मिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो वीनस है वो अर्थ से हॉट क्यों होता है और मरकरी से भी। अर्थ से हॉट होने की तो समझ आती है कि वो सन से सन के ज़्यादा करीब है अर्थ की निस्बत, लेकिन मरकरी से तो दूर है। मीन के जो मरकरी है वो सन से ज़्यादा करीब है, तो मरकरी को हॉटेस्ट प्लेनेट होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। वीनस जो है वो हॉटेस्ट प्लेनेट है, तो उसकी क्या रीज़न है? वीनस का एटमॉस्फेयर अगर हम देखें तो वो थिक और टॉक्सिक एटमॉस्फेयर है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी है, उसके अलावा सल्फ्यूरिक एसिड के वेपर्स भी हैं। तो ये दोनों जो चीज़ें हैं ये क्या करती हैं कि ये सन की हीट को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती हैं और उसको री रेडिएट बैक नहीं करती स्पेस में, तो जिसकी वजह से वो एक किस्म से वो ट्रैप करके रखती हैं हीट को और इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है। और ये hottest planet of solar system भी है। इसका जो टेम्परेचर है वो 475 डिग्री सेंटीग्रेड या फ़ारेनहाइट में कहें तो 900 फ़ारेनहाइट है।
और इसको हॉटेस्ट प्लैनेट कहते हैं। इसके अलावा इसको अर्थ का ट्विन भी कहते हैं। वो क्यों कहते हैं कि वीनस का अगर हम साइज़ या और स्ट्रक्चर देखें तो वो अर्थ से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है, इसीलिए इसको अर्थ का ट्विन भी कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है कि जो एब्जॉर्प्शन बैंड्स हैं यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में वो ब्रॉड हैं, जबकि आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में पीक्स की फॉर्म में है। तो यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में चूँकि हमें पता है कि इसमें इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस होती हैं और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस जब होती हैं तो हर इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल में बहुत सारे वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल्स होते हैं और हर वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल में बहुत ज़्यादा रोटेशनल एनर्जी लेवल्स होते हैं। तो जब इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होगी तो वो किसी भी एक इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल के एक ख़ास वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल और उसके एक ख़ास रोटेशनल एनर्जी लेवल से एक्साइटेड स्टेट के जो है एक ख़ास वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल और उसके एक ख़ास रोटेशनल एनर्जी लेवल में होंगी। इसका मतलब ये है कि एक लेवल में बहुत सारे जो है ट्रांजिशंस वो पॉसिबल हो सकती हैं और इन ट्रांजिशंस का जो आपस में डिफरेंस है वो बहुत लो है, जिसकी वजह से जो हमारी जो लाइंस आनी है, जो एब्जॉर्प्शन की लाइंस आनी है, वो बिल्कुल करीब करीब आती हैं कि उनको हम डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाते, तो उसको हम एक बैंड, एक ब्रॉड बैंड की शक्ल में जो हमारे पास रिज़ल्ट है वो आ जाता है और इसी फॉर्म में हम इसको स्टडी करते हैं। तो इसका आंसर यही है कि जो यूवी विजिबल है उसमें जो ट्रांजिशंस पॉसिबल हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और वो इतने ज़्यादा और इतनी उनका एनर्जी डिफरेंस इतना कम है कि हम उस, उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते, तो जिसकी वजह से ये एक ब्रॉड बैंड्स आते हैं। यहाँ पे एक यूवी विजिबल का जो ग्राफ है वो दिखाया हुआ है। Then IR की बात करते हैं। आईआर में पीक्स होती हैं, तो जो पीक्स होती हैं, पीक्स चूँकि ये नैरो पीक्स हैं, तो इन नैरो पीक्स क्यों हैं, ये इसी वजह से हैं कि इनमें जो ट्रांजिशंस होती हैं आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में वो वाइब्रेशनल ट्रांजिशंस होती हैं और वाइब्रेशनल ट्रांजिशंस जो हैं उनकी पॉसिबिलिटी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन से कम है, जिसकी वजह से small number of transitions possible और जितनी ट्रांजिशंस होंगी बस वही पीक्स की फॉर्म में हमारे पास नज़र आएंगी। जैसे कि यहाँ पे आईआर का एक ग्राफ दिखाया हुआ है, यहाँ से क्लियर हो रही हैं चीज़ें कि ब्रॉडबैंड यूवी में कैसा है और आईआर में पीक्स की फॉर्म में कैसे आती हैं। ये क्वेश्चन एक बहुत कॉमन है और बहुत फेवरेट क्वेश्चन भी है एग्जामिनर का, इंटरव्यूअर का, और मोस्टली ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट हमारा आईआर से ये क्वेश्चन है कि आईआर स्पेक्ट्रम जो है उसकी इन्वर्टेड पीक्स क्यों होती हैं, ये मीन कि उसका जो स्पेक्ट्रम है उसको इन्वर्ट क्यों किया गया होता है।
तो इसका एक सिंपल सा आंसर तो यही है कि ये एक आर्बिट्रेरीली इसको सिलेक्ट कर लिया गया है। अगर इसकी मज़ीद एक्सप्लेनेशन हमने देनी है तो उसमें यही है कि इसमें हम चूँकि ट्रांसमिटेंस लेते हैं, एब्जॉर्प्शन नहीं ले रहे, ट्रांसमिटेंस लेते हैं। तो ट्रांसमिटेंस जो उसका अगर तो बिल्कुल ही एब्जॉर्ब नहीं हो रही तो वो हंड्रेड परसेंट होगी ट्रांसमिटेंस। जहाँ पे एब्जॉर्ब होगी वहाँ पे हमारे पास जो पीक है वो नीचे को आ जाएगी और वहाँ पे ट्रांसमिटेंस कम होगी जहाँ पे पीक होगी और एब्जॉर्ब, और वो शो करेगी कि कोई ना कोई रेडिएशन यहाँ पे एब्जॉर्ब हुई है। तो हम देख लेते हैं, it records the amount of light reaching detector, mean के जो ट्रांसमिटेड हुई है लाइट उसको रिकॉर्ड करता है और इसीलिए डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन आती है, अप साइड डाउन पीक्स आती हैं। इन्वर्टेड पीक्स जो हैं वो ऑब्जर्व होती हैं स्पेक्ट्रा में और वो मॉलिक्यूलर स्ट्रेचिंग, ये अब मज़ीद जो है आईआर की एक्सप्लेनेशन है कि वो जो पीक्स हैं वो मॉलिक्यूलर स्ट्रेचिंग और बेंडिंग वाइब्रेशंस की वजह से आती हैं। और आप इसको स्विच करके अगर तो आप एब्जॉर्बेंस ले रहे हैं राइट साइड पे तो आप इस ग्राफ को स्किप भी कर सकते हैं, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे ही आर्बिट्रेरीली ये चूज़ हो गया हुआ है कि ट्रांसमिटेंस ली जाती है तो जिसकी वजह से ये पीक्स इन्वर्टेड आती हैं। देन हमारे पास सेवन नंबर पे क्वेश्चन आता है डिफाइन क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी, अब इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपको डेफिनेशन करते हुए आपको तीन चार जो पॉइंट्स उसकी डेफिनेशन के जो कि इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको हाईलाइट कर लें बेशक आप जो इन आ, कुछ जो डेफिनेशन हैं वो याद करते हुए कि ये ये पॉइंट्स इसमें ज़रूर आने हैं और इनको ज़रूर इंक्लूड करना है जब भी डेफिनेशन कर, सुनानी है किसी को, किसी को भी बतानी है, ठीक है। तो जैसे अगर हम इसमें क्रोमेटोग्राफी में देखें, आप फिज़िकल टेक्निक मीन कि ये कोई केमिकल या कोई और टेक्निक नहीं है, ये फिज़िकल टेक्निक है for the separation of एक मिक्सचर, जो कि हम एक मिक्सचर के जो कंपोनेंट्स हैं उनको सेपरेट करने के लिए यूज़ करते हैं by passing it in solution or suspension through a medium in which components move at different rates between two phases. और जो कंपोनेंट्स हैं वो डिफरेंट रेट्स पे ट्रैवल कर रहे होंगे और दो फेसेस होती हैं इसमें। uh, पहली जो है वो मोबाइल फेस है जो कि मोबाइल होती है, मीन के मूव करती है, और वो मूव किस पे करती है, एक स्टेशनरी फेस पे जो कि वहाँ पे स्टेशनरी पड़ी होती है। तो ये क्रोमेटोग्राफी की सिंपल सी डेफिनेशन है, इजी क्वेश्चन है ये वाला। देन हमारे पास क्वेश्चन आता है एच पी एल सी और जी सी में डिफरेंस। ये भी एक कॉमन क्वेश्चन है, ये भी मोस्टली कर लिया जाता है। एच पी एल सी जो है वो स्टैंड्स फॉर हाई प्रेशर या कुछ जगहों पे हाई परफॉर्मेंस भी लिखा होता है, दोनों ही सही हैं। हाई प्रेशर और परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, और G C stands for gas chromatography. H P L C में जो मोबाइल फेस यूज़ होती है वो लिक्विड होती है और जी सी में जो मोबाइल फेस है वो गैस होती है। ये एक डिफरेंस आ गया। देन इसमें जो एच पी एल सी में हम सैंपल यूज़ करते हैं वो non volatile compounds mostly use होते हैं।
और वो ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि हाई टेम्परेचर पर डीकम्पोज हो सकते हैं, तो जिसकी वजह से हम यहाँ पे हाई टेम्परेचर प्रोवाइड नहीं करते, सिर्फ हाई प्रेशर प्रोवाइड करते हैं और उससे अच्छे रिजल्ट्स आ जाते हैं, अच्छी सेपरेशन हो जाती है। जबकि जीसी में जो सैंपल यूज़ होता है वो वोलाटाइल कंपाउंड्स होते हैं और वोलाटाइल कंपाउंड्स वही होते हैं जो कि हाई टेम्परेचर पे भी स्टेबल होते हैं, डिकम्पोज नहीं होते। एचपीएलसी जो है उसमें आ, हम हाई मॉलिक्यूलर वेट जो कंपाउंड्स हैं उनकी भी सेपरेशन कर सकते हैं। मीन के हाई मॉलिक्यूलर वेट कंपाउंड के लिए हमने कौन सी टेक्निक यूज़ करनी है, एचपीएलसी, जबकि जीसी में जीसी को हम इन कंपाउंड्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते। मज़ीद डिफरेंसेस देखते हैं। एचपीएलसी जो है उसमें हाई प्रेशर रिक्वायर होता है, इसीलिए इसका नेम जो है हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी है। ये असल में हमारे पास लिक्विड क्रोमेटोग्राफी की ही एक काइंड है जिसमें कि हम पोर साइज़, जो स्टेशनरी फेज़ का जो पोर साइज़ है वो हम बहुत छोटा यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से लिक्विड को ट्रैवल करने में प्रॉब्लम आती थी। तो उसके साथ फिर प्रेशर का एक मैकेनिज़्म जोड़ दिया गया कि वो प्रेशर हाई प्रेशर से लिक्विड को, लिक्विड मोबाइल फेज़ को अंदर भेजेगा और जो है रेजोल्यूशन अच्छी आ जाएगी और स्पीड भी ज़्यादा हो जाएगी। इसके अलावा जीसी जो है उसमें हाई प्रेशर रिक्वायर्ड नहीं होता है। एचपीएलसी में टेम्परेचर कंट्रोल की इतनी ज़रूरत नहीं है, जबकि जीसी चूँकि हम बहुत सारे ऐसी कंपाउंड्स यूज़ करते हैं जो कि वोलाटाइल होते हैं और उनको असल में होते वो लिक्विड में है, लेकिन उनको हम गैस फेज़ में कन्वर्ट करते हैं, तो उस वजह से उनको गैस फेज़ में ही रखने के लिए पूरा जो सिस्टम है उसको एक ओवन में रखना पड़ता है, जितना भी इसका कॉलम होता है, ताकि उसका जो टेम्परेचर है वो कंट्रोल हो सके, टेम्परेचर को एक ख़ास रेंज में मेंटेन किया जा सके। एचपीएलसी का जो कॉलम है वो शॉर्ट मीन इतना ज़्यादा लेंथ नहीं होती जीसी की निस्बत और ज़रा वाइड होता है, जबकि जीसी का कॉलम है ये बिल्कुल एक बारीक सी बारीक स्टार की शक्ल का होता है और ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग होता है और नैरो होता है, लॉन्ग और फ्लेक्सिबल होता है। इसको ओवन में जैसे किसी भी पाइप को रोल कर कर के उसको जब हम कहीं भी रखते हैं तो इस तरह से उस पूरे के पूरे कॉलम को रोल करके ओवन में रखा होता है। एचपीएलसी है, इसके यूजेस देख लेते हैं। ये इनऑर्गेनिक आयंस के लिए यूज़ होती हैं, फूड सब्सटेंसेस जैसे कि शुगर, प्रोटीन्स और विटामिन्स, इनके लिए यूज़ होता है। इसके अलावा पॉलीमर्स, न्यूक्लियोटाइड्स और टेट्रासाइक्लिन्स वगैरह के लिए भी एचपीएलसी ही यूज़ होती है। जीसी की बात करते हैं, जीसी यूज़ होती है ऑयल्स वगैरह को मेजर करने के लिए, सेपरेट करने के लिए, और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, एयर सैम्पल्स, जैसे जितने भी गैशियस चीज़ें हैं या जो वोलाटाइल हो सकती हैं वो चीज़ें, और टॉक्सिक टॉक्सिन्स के लिए और ड्रग्स वगैरह की सेपरेशन और उनकी क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए जीसी को यूज़ किया जाता है।
यहाँ इस स्लाइड में आप एच पी एल सी और जी सी का डिफरेंस देख सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया था एच पी एल सी में एक नैरो और शॉर्ट कॉलम होता है और जबकि जी सी में ये आप देख सकते हैं ये जो कॉलम में रोल हुआ हुआ है ये पूरे का पूरा कॉलम है, कॉलम है जो ओवन में रोल हुआ पड़ा है। और इसमें मेन यही डिफरेंस है जो हमने डिस्कस कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Tell about most commonly used detector in GC and most common common carrier gases. ये असल में दो क्वेश्चन है जिनको मैंने कंबाइन कर दिया है। मोस्ट कॉमनली यूज जो डिटेक्टर है वो है फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर, जिसको एफ I D भी कहते हैं। इसमें जो भी सैंपल होता है हमारा उसको हम कंबस्ट करवाते हैं फ्यूल गैस या किसी भी ऑक्सीडेंट के साथ, जैसे कि हम हाइड्रोजन गैस को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और जब वो कंबस्ट होते हैं तो आइंस और इलेक्ट्रॉन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये दोनों चार्ज्ड स्पीशीज़ हैं तो ये फ्लेम के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा सकती हैं। देन हम बर्नर की टिप पे पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई करते हैं और जो कलेक्टर इलेक्ट्रोड है वो इन आइंस और इलेक्ट्रॉन्स को कलेक्ट करता है, जिसकी वजह से करंट प्रोड्यूस होता है। करंट जो प्रोड्यूस होता है, करंट की क्वांटिटी को मेज़र किया जाता है और जिससे हम फिर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस या सैंपल जो भी हमने जिसके लिए हम ये प्रोसेस कर रहे हैं उसको फाइंड कर लेते हैं। मोस्ट कॉमन कैरियर गैसेस में आ, हमारे पास आती हैं नाइट्रोजन है, हीलियम है, हाइड्रोजन है। यहाँ पे वो गैसेस हमने यूज़ करनी है जो इनर्ट हों और जो इकोनॉमिकली भी बेटर हो, वो ज़्यादा प्रेफरेबल होती है। तो उसमें नाइट्रोजन गैस जो है वो ज़्यादा कॉमनली यूज़ होती है क्योंकि नाइट्रोजन एक तो लेस एक्सपेंसिव है और ये हमें 99.995% प्योर भी मिल जाती है। नाइट्रोजन को एयर से भी हासिल किया जा सकता है, इसीलिए ये ज़रा इकोनॉमिकल होती है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन आता है, differentiate between mobile phase and stationary phase. Mobile phase हमारे पास वो फेज़ होती है जो कि मूव कर रही होती है, कॉलम में से मूव करती है, और स्टेशनरी फेज़ वो फेज़ है जो कि कॉलम के ऊपर फिक्स पड़ी होती है। अगर हम कॉलम क्रोमेटोग्राफी की बात कर रहे हैं तो कॉलम कहेंगे, अगर हम अपना प्लेनर क्रोमेटोग्राफी की बात कर रहे हैं तो हम प्ले प्लेट या इस तरह का कोई वर्ड यूज़ कर सकते हैं। देन मोबाइल फेज़ जो है वो लिक्विड भी हो सकती है और गैस भी हो सकती है, जबकि जो स्टेशनरी फेज़ है वो सॉलिड या लिक्विड हो सकती है, क्योंकि गैस जो है वो कहीं भी स्टेशनरी नहीं हो सकती, लेकिन लिक्विड जो है वो किसी सॉलिड के ऊपर अपने आप को स्टेशनरी कर सकता है। मोबाइल फेज़ जो है इसमें एक इसमें से ही एक और क्वेश्चन भी निकलता है। हमारे पास एच पी एल सी के दो टाइप्स हैं, normal phase and reverse phase. Normal phase में, और ये मोस्टली क्वेश्चन आता भी है, पेपर में भी आता है, एम सी क्यू के पेपर में आई थिंक इस दफ़ा भी आया हुआ था। तो जो मोबाइल फेज़ है वो नॉर्मल फेज़ में नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है, जबकि रिवर्स फेज़ में पोलर सॉल्वेंट होता है। और इसी तरह जो स्टेशनरी फेज़ है वो नॉर्मल फेज़ में पोलर स्टेशनरी फेज़ होती है, जबकि नॉन जबकि रिवर्स फेज़ में नॉन पोलर होती है। और इनकी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। मोबाइल फेज़ जिसमें लिक्विड है या गैस है तो वो हम देखते हैं कि लिक्विड क्रोमेटोग्राफी या गैस क्रोमेटोग्राफी, ये दो टाइप्स हैं। देन स्टेशनरी फेज़ जिसमें कि स्टेशनरी फेज़ लिक्विड है या सॉलिड है, तो उसमें हमारे पास टाइप्स आ जाती हैं solid chromatography and liquid chromatography. Question number eleven है define pericyclic reactions. Pericyclic reactions को हम डिफाइन करते हैं a type of organic reactions that involve rearrangement of electrons pass through cyclic transition state are concerted and are stereospecific. इसके अलावा आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं कि इनमें कोई भी इंटरमीडिएट इन्वॉल्व नहीं होता, इनमें कोई भी बाहर से रीजेंट यूज़ नहीं होता, कोई भी कैटालिस्ट यूज़ नहीं होता। ये सिर्फ कंसर्टेड मीन के वन स्टेप का रिएक्शन होता है जिसमें साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनती है और एक्चुअल में यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की रीअरेंजमेंट हो रही होती है। स्टीरियो स्पेसिफिक होने का मतलब है कि इनमें जो रिएक्टेंट की जो ज्योमेट्री होगी, जो भी रिएक्टेंट की कॉन्फ़िगरेशन है वही प्रोडक्ट की प्रोडक्ट में भी होगी। इस साइक्लो एडिशन रिएक्शंस होते हैं जिसमें कि हमारे पास एक डाई इन होती है, ये आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड पे डाई इन है और डाई इनोफाइल है। इनमें सिंपली इलेक्ट्रॉन्स रीअरेंज हो रहे हैं और जिसके रिजल्ट में एक साइक्लिक प्रोडक्ट बन गई। इसी तरह इसका रिवर्स भी हो सकता है। रिवर्स में ये साइक्लिक प्रोडक्ट टूट के डाइइन और डाइनोफाइल में कन्वर्ट हो रही है। देन हमारे पास सिग्माट्रोपिक रीअरेंजमेंट है, इसमें भी ऐसी रीअरेंजमेंट होती है। इलेक्ट्रोसाइक्लिक है, ये भी बहुत कॉमन रिएक्शंस होते हैं कि इनमें ट्राइइन्स होती हैं और वो कन्वर्ट हो जाती हैं साइक्लिक प्रोडक्ट में, और इसी तरह उसका रिवर्स भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है how to differentiate between sulphuric acid and H N O three physically. H N O three जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है सल्फ्यूरिक एसिड से, चूँकि नाइट्रिक एसिड का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 83 डिग्री सेंटीग्रेड है और सल्फ्यूरिक एसिड का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 337 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो N H N O three को अगर हम देख के अंदाज़ा लगाना चाहें कि दो एसिड्स पड़े हुए हैं और उनमें से एच एन ओ थ्री वाला कौन सा है, तो हम इस तरह अंदाज़ा लगाएंगे जिसमें से ज़्यादा वेपर, ज़्यादा फ्यूम्स निकल रहे हैं वो एच एन ओ थ्री होगा। इसके अलावा ये तो फिज़िकली डिफ्रेंशिएट करने को कहा गया था, अगर हम केमिकली करना चाहें तो वो रिलेटिवली इजी प्रोसीजर है जिसमें हम बेरियम क्लोराइड को ऐड करेंगे। बेरियम क्लोराइड को ऐड करने से अगर तो वाइट पीपीटी बने हैं बेरियम सल्फेट के तो ये सल्फ्यूरिक एसिड था, लेकिन अगर नहीं बने तो ये नाइट्रिक एसिड था।
थर्टीन नंबर क्वेश्चन है differentiate between nitrite and nitrate ion. ये भी बड़ा कॉमन क्वेश्चन है जो कि सॉल्ट एनालिसिस में से अक्सर पूछा जाता है। इसके लिए हमारे पास दो टेस्ट हैं। पहले नंबर पे मैं सेकंड नंबर वाला टेस्ट बता देती हूँ कि जिसमें हम रिंग टेस्ट यूज़ करते हैं। रिंग टेस्ट में क्या होता है, हम रीजेंट यूज़ करते हैं, freshly prepared ferric sulphate, ferrous sulphate use करते हैं और उसके साथ हम एसिड यूज़ करते हैं। अगर तो हम dilute H two S O four use कर रहे हैं और उसी से ही रेडिश ब्राउन रिंग बन गया है तो इसका मतलब है ये नाइट्राइट आयन है। और nitrate ion dilute H two S O four के साथ रिएक्शन नहीं देता, उसके लिए हमें concentrated H two S O four use करना पड़ता है और तब वो रिंग टेस्ट देता है, रिंग बनाता है। और इसके अलावा हमारे पास एक टेस्ट है कि हम एसिडिफाइड के आई यूज़ कर लें, अगर तो येलो टू ब्राउन चेंज आया है इसका मतलब ये नाइट्राइट था, अगर तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आया इसका मतलब है ये नाइट्रेट है। नाइट्राइट और नाइट्रेट में वैसे जो डिफरेंस हैं ये तो डिफ्रेंशिएट करने को बोला था तो इसमें टेस्ट हमने यूज़ किए, तो इसके अलावा जो वैसे डिफरेंसेस हैं, नाइट्राइट एन ओ टू माइनस होता है और नाइट्रेट जो है एन ओ थ्री माइनस होता है। और सॉल्ट एनालिसिस में ये दोनों डिफरेंट ग्रुप्स में पड़े होते हैं। नाइट्रेट ग्रुप वन में, डाइल्यूट एसिड ग्रुप में है और नाइट्राइट कंसनट्रेटेड एसिड ग्रुप में होता है। आइसोमॉर्फिज्म शो करने वाले जो कंपाउंड्स हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ तो डिफरेंट होती ही हैं और फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ भी डिफरेंट होती हैं, ये भी एक चीज़ ध्यान रखनी है। सिर्फ इनका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर जो है और एटॉमिक रेशियो जो है वो सेम होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ आते हैं जिसमें आईयूपैक नेम पूछा हुआ है ऑक्सैलिक एसिड का, तो इसका जो आईयूपैक नेम है वो है ethane one two carboxylic di carboxylic acid, या इसको इस तरह भी कर सकते हैं वन टू ईथेन डाइओइक एसिड, दोनों तरह से हम कर सकते हैं। ये ऑक्सैलिक एसिड की जो पिक्चर है वो दिखाई गई है, दो कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं। देन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है define isomerism, tell about its types. Isomerism तो सिंपल दो या दो से ज़्यादा ऐसे कंपाउंड्स जो इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है बट स्ट्रक्चरल फार्मूला जो है वो डिफरेंट है, तो वो आइसोमरिज्म का फिनोमेना शो कर रहे हैं और ऐसे कंपाउंड्स को आइसोमर्स कहते हैं। इसकी एग्जांपल में इथेनॉल है और डाइथाइल ईथर है, ये बहुत मशहूर ज़माना एक मिसाल है। मेन अगर एग्जांपल पूछी जाए तो यही एनफ है। देन इसकी टाइप्स के बारे में देख लेते हैं। आइसोमर्स दो तरह के हैं, मेनली दो तरह के हैं, जिनमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स हैं जिनको हम स्ट्रक्चरल आइसोमर्स भी कहते हैं, और देन है स्टीरियो आइसोमर्स जिनको हम स्पेशियल आइसोमर्स कहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स में कनेक्टिविटीज़ का डिफरेंस होता है, मेन जो बॉन्ड की कनेक्टिविटीज़ हैं वो डिफरेंट होती हैं। इनमें मुख्तलिफ़ तरह के आ जाते हैं, चेन आइसोमर्स आ जाते हैं, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स आ जाते हैं, मेटामर्स आ जाते हैं।
और इसी तरह के मज़ीद जो हैं चार पांच टाइप्स आ जाती हैं। दूसरी तरफ हमारे पास स्टीरियो आइसोमर्स हैं। स्टीरियो आइसोमर्स में कनेक्टिविटीज़ डिफरेंट नहीं होती, कनेक्टिविटीज़ सेम होती हैं, सिर्फ जो किसी भी सब किसी भी एक एटम के साथ जो सब्स्टिट्यूएंट्स हैं उनकी स्पेशल अरेंजमेंट जो है वो डिफरेंट होती है। मीन कि उनके स्पेस में वो किस तरह से डिफरेंट तरह की कॉन्फ़िगरेशन रखते हैं वो डिफरेंस हो, उनका डिफरेंस होता है। इसमें अब दो मेन टाइप्स हैं, एनेंशियोमर्स और डायस्टीरियोमर्स। डायस्टीरियोमर्स की मज़ीद दो टाइप्स हैं, ज्योमेट्रिक आइसोमर्स और देन है कन्फॉर्मर्स। कन्फॉर्मर्स को रोटामर्स भी कहते हैं। और इसकी स्टीरियो आइसोमर्स की जो मज़ीद जो क्लासिफिकेशन है वो डिफरेंट तरह से की जाती है। एक तो ये है और एक फिर हम कहीं और डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is optical activity. Optical activity की डेफिनेशन है it is the ability of a chiral molecule to rotate the plane of uh, plane polarized light measured using a polarimeter. इसको हम पोलरीमीटर को यूज़ करते हुए मेजर कर सकते हैं। और कायरल मॉलिक्यूल जो है वो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को अगर रोटेट करता है तो इसका मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव है और इस फिनोमेना को ऑप्टिकली एक्टिव ऑप्टिकल एक्टिविटी कहते हैं। और ये होता क्यों है? ये कायरलिटी की वजह से होती है। कायरलिटी अब कायरल कार्बन की वजह से भी हो सकती है या किसी भी आ, उसके एसिमेट्रिक प्लेन, एसिमेट्रिक किसी भी तरह की एसिमेट्री उसके अंदर हो सकती है मॉलिक्यूल के अंदर, जिसकी वजह से वो ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल होता है। देन हमारे पास आता है कि ये दो तरह की ऑप्टिकल एक्टिविटी होती है। एक तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होते हैं, डेक्स्ट्रो रोटरी जो हैं उनको पॉजिटिव साइन से शो किया जाता है और ये प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज जो डायरेक्शन है उसमें रोटेट करते हैं। और लीवर रोटेटरी जो हैं उनको नेगेटिव साइन से शो किया जाता है और ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करते हैं प्लेन पोलराइज लाइट को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 आता है what is chirality. Chirality को हैंडेडनेस भी कहते हैं और इसका मतलब है कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी मॉलिक्यूल जो कि अपने मिरर इमेज के ऊपर सुपर इम्पोज नहीं हो सकता, तो उसको हम कहते हैं कि ये फिनोमेना जो है ये कायरलिटी कहलाता है। इसी से फिर एक और क्वेश्चन निकल निकलता है कायरल कार्बन का। कार्बन कायरल कब होती है? जब कार्बन के साथ फोर डिफरेंट सब्स्टिट्यूएंट्स अटैच होते हैं। कार्बन जो है उसकी कॉन्फ़िगरेशन मीन के जो उसकी अरेंजमेंट होती है वो टेट्राहेड्रोन या टेट्राहेड्रल होती है, तो उसके साथ डिफरेंट तरह के फोर ग्रुप्स लगे होंगे तो इसका मतलब वो कार्बन जो है वो कायरल है। कायरल कार्बन को के लिए और भी वर्ड्स यूज़ होते हैं जैसे स्टीरियोजेनिक सेंटर या स्टीरियोजेनिक कार्बन, और या इसके अलावा एसिमेट्रिकल कार्बन एटम भी इसके लिए वर्ड यूज़ होता है।
ये एक एग्जांपल दिखाई गई है जिसमें कि दो कार्बन कायरल कार्बन्स हैं। एक जो कार्बन नंबर वन है रेड वाली, इसके साथ एक कार्बोक्सिलिक एक एल्डिहाइड ग्रुप है, एक OH है, एक H group है और एक ये बाकी सारा का सारा ग्रुप है। इसका मतलब फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं जिसकी वजह से ये कायरल है। इसी तरह आप कोई एग्जांपल याद कर सकते हैं। आप लैक्टिक एसिड की एक सिंपल सी एग्जांपल जो है वो भी याद कर सकते हैं कायरलिटी को शो करने के लिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है, एग्जांपल्स देनी है कायरलिटी की फ्रॉम डेली लाइफ। इंटरव्यूज़ में मोस्टली मेन कॉन्सेप्ट पूछने के अलावा डेली लाइफ से जो चीज़ें हैं वो भी पूछी जाती हैं, तो उनको भी हम कोशिश करेंगे कि इसमें कवर कर लें। तो इसमें कायरलिटी के जो डेली लाइफ से uh, हमारे पास एग्जांपल्स आती हैं उसके उसमें सबसे पहले तो हैंडेडनेस है। हैंडेडनेस में हमारे हैंड्स हैं, हमारे ग्लव्स हैं। इसके अलावा गोल्फ क्लब्स जो होता है वो भी एक कायरल कायरल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसके अलावा सीज़र एक कायरल ऑब्जेक्ट है। इसका अगर हम मिरर इमेज करते हैं, बनाते हैं और उसको सुपर इम्पोज करने की कोशिश करते हैं तो ये सुपर इम्पोज नहीं होता। इसके अलावा शूज़ हैं वो कायरल हैं, कॉर्क स्क्रू होता है वो भी कायरल है। और एक कायरल की भी कुछ एग्जांपल पिक्चर में दिखाई गई हैं। एक ग्लास है जो कि बिल्कुल सिमेट्रिकल है और ये एक कायरल है। इसके अलावा हमारे पास एक फुटबॉल है, ये एक कायरल की एग्जांपल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ आते हैं। What is pinky, tell about its uses. Pinky actual में के एम एन ओ फोर के सॉल्यूशन को कहते हैं या के एम एन ओ फोर को इटसेल्फ भी पिंकी ही कहते हैं, क्योंकि ये इसका बड़ा प्यारा सा एक पिंक कलर होता है। इसको जब पानी में डिज़ोल्व करते हैं, वैसे इसका पर्पलिश ब्लैक क्रिस्टलाइन सॉल्ट है, लेकिन जब पानी में डिज़ोल्व करते हैं तो ये इंटेंसली पिंक और पर्पल सॉल्यूशन देता है और ये अडरलेस होता है, इसकी कोई भी अडर नहीं होती। इसकी यूजेस देख लेते हैं। इस, ये बहुत ज़्यादा इसके यूजेस हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है कि ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। इसके अलावा और भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हमारे पास होते हैं, जैसे ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड या इसके अलावा और भी बहुत सारे होते हैं। तो ये क्यों एडवांटेजियस है? ये इसलिए एडवांटेजियस है क्योंकि ये कोई भी बाय प्रोडक्ट ऐसा नहीं बनाता जो कि टॉक्सिक हो। इसके अलावा सेकंड नंबर पे इसका यूज़ है कि ये स्किन डिजीज़ को you treat करने के लिए भी यूज़ होता है, जैसे डर्माटाइटिस या कोई भी फंगल इन्फेक्शन हो जाए स्किन के ऊपर तो इसके लिए यूज़ होता है। थर्ड नंबर पे इसका यूज़ है वाटर ट्रीटमेंट में यूज़ होता है, वो जहाँ पे हमने आयरन और हाइड्रोजन सल्फाइड को वेल वाले वाटर में से रिमूव करना हो। हाइड्रोजन सल्फाइड जो है ये किसी भी जहाँ पर पानी खड़ा रहता है, कोई भी वाटर टैंक्स होते हैं या वेल वेल्स होते हैं या डिफरेंट तरह की जगह होती हैं, तो वहाँ पे पानी में से जो रोटन एग की स्मेल आती है वो असल में इस गैस की वजह से आती है, हाइड्रोजन सल्फाइड की वजह से। तो के एम एन फोर इसको भी रिमूव करने के लिए यूज़ होता है।
फोर्थ नंबर में हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ है क्योंकि ये एज ए रीजेंट यूज़ होता है लेबॉर्ट्रीज़ में और quantitative analysis for testing unsaturation mean के डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड की क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए हम बायर रीजेंट के नाम से इसको यूज़ करते हैं। Baeyer reagent one percent K M N O four का सोल्यूशन होता है um, किसी भी एसिड या अल्कलाइन सॉल्यूशन में। इसके अलावा इसका इसमें एंड पॉइंट क्या आता है कि जो के एम एन ओ फोर है इसका पर्पल कलर होता है। जब ये ऑक्सीडाइज कर देगा उसको डबल बॉन्ड्स को तो उसके बाद इसका जो कलर है वो लाइट ब्राउन हो जाता है। इसकी भी chemistry किसी दिन देख लेंगे आ, किसी वीडियो में देख लेंगे कि असल में पर्पल से लाइट ब्राउन कैसे होता है। ये एम एन जो होता है उसके अंदर प्लस फाइव से प्लस टू में कन्वर्ट हो जाता है इसको हम डिटेल से देख लेंगे। नंबर फाइव में हमारे पास आता है एज ए रीजेंट यूज़ होता है जब हमने सिंथेसिस करनी होती है सेकारीन की। सेकारीन एक आर्टिफिशियल स्वीटनर के तौर पर यूज़ होने वाली चीज़ है एस्कॉर्बिक एसिड की जो कि विटामिन सी है। इसके अलावा आइसोनिकोटिनिक एसिड ये जब हम निकोटीन की सिंथेसिस कर रहे होते हैं उसमें इसको प्रोड्यूस करते हैं। देन सिक्स नंबर पे आता है फ्रूट प्रिजर्वेशन में यूज़ होता है। बनाना को जब पॉलीथीन में पैक किया जाता है तो उसमें के एम एन ओ फोर भी के कुछ क्रिस्टल्स भी ऐड कर दिए जाते हैं। इसको ऐड करने का पर्पज़ यही होता है कि जो एथिलीन एक नेचुरली निकलती है जो कि हमारे पास राइपनिंग के लिए होती है तो उसको ऑक्सीडाइज़ कर दें ताकि वो बनानास को राइप ना कर ना होने दें और बनाना ज़्यादा टाइम तक प्रिजर्व रहें, स्टोर रह सकें। इसके अलावा सेवन नंबर पे इसका यूज़ आता है फ़िल्म या टीवी इंडस्ट्री में जहाँ पे हमने कन्वर्ट करना होता जहाँ पर हमने अपना कोई भी ओल्ड लुक दिखानी होती है, जैसे कोई ब्लड स्टेन दिखाना होता है जो कि बहुत ओल्ड हो चुका हो, जैसे ब्राउनिश सा हो जाता है, तो इस ये के एम एन ओ फोर जब यूज़ किया जाता है तो एम एन ओ टू का जो स्टेन होता है वो कुछ उसी किस्म का होता है, तो वहाँ पर भी इसको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा इसका डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेज इसका यही है कि जब स्किन पे भी अब फिर ये स्टेन छोड़ेगा, जब स्किन के साथ टच हो जाएगा तो ये उसी तरह का लॉन्ग लास्टिंग सा ब्राउन स्टेन छोड़ेगा। यहाँ पे हमने अपने ट्वेंटी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। क्वेश्चंस के आंसर्स मैंने डिटेल में डिस्कस कर दिए हैं ताकि जो रिलेटेड चीज़ें हैं वो भी साथ में कवर हो जाएं। वैसे आंसर जो हैं वो आपको समझ आ गई होगी कि किसी भी क्वेश्चन का जो आंसर है वो कहाँ तक देना है, और बस इतना आंसर करना है कि वो चीज़ एक्सप्लेन हो जाए, लेकिन उसकी बिल्कुल डिटेल में शुरू नहीं हो जाना उस टॉपिक पे, बिल्कुल टू द पॉइंट आंसर करना है। और इस चीज़ की आप प्रैक्टिस करेंगे तो फिर ही होगा। वैसे क्वेश्चन आपको देखने से लग भी रहा होगा कि इंटरव्यूज़ में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस इतने भी डिफ़िकल्ट नहीं होते, बिल्कुल सिंपल होते हैं। बस इंटरव्यू के प्रेशर को टैकल करना है और और दुआ करते रहें कि आपका जो वो थोड़ा सा टाइम है interview का, उसमें किस्मत भी आपका साथ दे, मीन कि अल्लाह ताला भी आपका साथ दें। जो वो डिमांड कर रहे हैं आप उसी तरह से उनको रिप्लाई कर पाएँ और क्वेश्चंस भी आपके मुताबिक हों। और आपके लिए बहुत सारी बेस्ट विशेज़ हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी है, कोई भी आपको इसके बारे में सजेशन देनी है तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और ये इंशाल्लाह ये सिलसिला स्टार्ट हो गया है, अब रेगुलर ही वीडियोस इस तरह की अपलोड हो हो जाया करेंगी। आप इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कोई भी राय दे सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।